नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं gyantool। दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ असम की तरफ से एक नोटिफिकेशन दिया दिया गया था पहले कि जो हर District का EMPLOYMENT EXCHANGE ऑफिस होता है वहाँ पे आप वहाँ पे आपको जा कर के पहले जो एक्सचेंज होता है EMPLOYMENT EXCHANGE, वहाँ पे आपका नाम रजिस्टर करना होता है, वहाँ पे आपका नाम रजिस्ट्रेशन करना होता था। लेकिन अभी आज से ये असम चीफ मिनिस्टर ने एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं employment dot Assam dot gov dot in एक ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं employment exchange portal, employment registration, online employment registration, no physical verification required for Aadhaar based application, single sign in online employment registration process, system provides registration certificate at the end of process. तो आप EMPLOYMENT EXCHANGE portal में अपना नाम ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद ही आपको जो एक सर्टिफिकेट यहाँ पे इशू किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप अपना रजिस्ट्रेशन, रिन्यूअल या फिर री रजिस्ट्रेशन तीनों कर सकते हैं। अभी तक पोर्टल लॉन्च होने तक अभी यहाँ पे देख सकते हैं आप हंड्रेड टू लोगों ने रजिस्टर किया है, जिसमें टोटल सेवेंटी मेल है और फीमेल थर्टी वन है। तो इसको आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो इस पोर्टल के लिंक में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे। अगर आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना है तो you will now proceed to the A R T P S portal, तो आप यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट टू पब्लिक सर्विस एक कॉम्प्रहेंसिव सिटीजन प्लेटफॉर्म, यहाँ पे आप देख सकते हैं registration of employment seeker in employment exchange. तो EMPLOYMENT EXCHANGE में अपना नाम रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको दो तरीका है। पहला है अगर आपके पास Aadhaar card है जो कि रिकमेंडेड है, अगर आप Aadhaar card के साथ अप्लाई करेंगे तो तुरंत ही आपका जो EMPLOYMENT EXCHANGE certificate है वो इशू हो जाएगा। और अगर आपका Aadhaar card नहीं है तो आपको फिजिकली विजिट करना होगा EMPLOYMENT EXCHANGE सेंटर। तो यहाँ पे आप पहले अप्लाई विथ आधार पे क्लिक करेंगे। अगर आपके पास आधार है तो एक ऐसा डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा जहाँ पे बोलेगा if not registered please register first. तो आपको यहाँ पे पहले रजिस्टर करने के लिए रजिस्टर हेयर यहाँ पे आपको आना है। आकर के अपना पूरा नाम, अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और एक पासवर्ड आपको यहाँ पे चूज़ करना है। फिर आपका स्टेट यहाँ पे सिलेक्ट करके कैप्चा कोड डाल के आपको यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। तो इसी तरह से लॉगिन करने के बाद आपका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और कुछ डिटेल्स आपको अपलोड करना है, जैसे कि आपका matric, HSLC Admit card से लेकर के अगर आपने बीए तक किया है तो बीए तक जो पूरा डिटेल्स, मार्कशीट, सर्टिफिकेट वो आपको अपलोड करना है। और इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है। सिर्फ अगर आप कोई सीएससी में करेंगे तो आपको सिर्फ थर्टी रुपीज़ फ़ी पे करना होगा। इस पोर्टल का लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहां से उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो शुक्रिया दोस्तों आज के वीडियो देखने के लिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ।